Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी का इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है study with pn lodha। मित्रों, इस चैनल पर ये साइकोलॉजी की क्लास है, शिक्षण विधियों की भी क्लासें लगती है और साइकोलॉजी में क्लास नंबर 38 है, ठीक है। यहाँ पर साइकोलॉजी में मैंने आपको इकाई सेकंड जो अधिगम की है वो कंप्लीट करा दी है और अभी इकाई फर्स्ट चल रही है। इकाई फर्स्ट में भी आपको बाल विकास की अवस्थाएं वगैरह विशेषताएं सभी कंप्लीट करा दी है और अब चल रहा है बाल विकास के सिद्धांत। इसमें भी मैंने आपको चार सिद्धांत पढ़ा दिए हैं। ये है पांचवा सिद्धांत जो है नैतिक विकास का सिद्धांत, ठीक है। पांचवें सिद्धांत का नाम क्या है? नैतिक विकास का सिद्धांत। इसको अंग्रेजी में कहा जाता है moral development theory. मोरल मतलब होता है नैतिक, डेवलपमेंट मतलब विकास और थ्योरी मतलब सिद्धांत। मित्रों, इसके जनक है लॉरेंस कोहलबर्ग। कौन है जनक? लॉरेंस कोहलबर्ग। इन्होंने ये सिद्धांत 1936 में दिया था और ये रहने वाले थे अमेरिका के। तो क्या याद रखना है, नैतिक विकास का सिद्धांत moral development theory किसने दी है? कोहलबर्ग ने दी है। तो साथियों, ये जो सिद्धांत दिया गया है ये बालक के नैतिक विकास को स्पष्ट करने के लिए, बालक के नैतिक विकास को स्पष्ट करने के लिए कोहलबर्ग ने यह सिद्धांत प्रस्तुत किया कि किस प्रकार से बालक का नैतिक विकास होता है, किस किस अवस्थाओं में कैसे बालक नैतिक विकास को विकसित करता है, कौन कौन से गुणों को प्रदर्शित करता है, सभी चीजें इसमें बताई गई है। अब साथियों, मैंने शिक्षण विधियों का आज एक टेस्ट भी अपलोड किया है, 30 प्रश्नों का वो टेस्ट है, वो इस वीडियो के एंड स्क्रीन में मिल जाएगा। और साथ में इस वीडियो में ये जो सिद्धांत है, इस सिद्धांत के बाद में ऑब्जेक्टिव प्रश्न भी मैंने डाले हैं जो सिद्धांत से संबंधित है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो उन प्रश्नों को भी आपको हल करना है ताकि आपको आपका लेवल का पता चल सके कि सिद्धांत कितना समझ में आया है। तो चलिए, याद रखना है नैतिक विकास का सिद्धांत लॉरेंस कोहलबर्ग moral development theory किसको स्पष्ट करने के लिए दी थी? नैतिक विकास को स्पष्ट करने के लिए दी थी। तो चलिए देखते हैं इसमें आगे। तो साथियों, कोहलबर्ग ने इस सिद्धांत में नैतिक विकास के तीन स्तर बताए। कितने स्तर बताए? तीन स्तर बताए या फिर छह उप स्तर बताए हैं। तो देखिए, जैसे अलग-अलग मनोवैज्ञानिकों ने अलग-अलग सिद्धांत दिए और अलग-अलग अवस्थाएं बताई है, उसी प्रकार से इन्होंने स्तर बताए हैं। क्या बताए हैं? स्तर बताए हैं। और स्तर की संख्या पूछे, कोहलबर्ग ने अपने नैतिक विकास के सिद्धांत में कितने स्तर बताए हैं? तो साथियों आपका आंसर रहेगा तीन स्तर बताए हैं। और कितने उप स्तर बताए हैं? छह उप स्तर बताए हैं। तो इन तीन स्तरों को या फिर इन छह उप स्तरों को अच्छी तरह से पढ़ेंगे बिल्कुल एक एक चीज क्लियर करके। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसमें यहाँ तक क्या क्या याद रखना है, ये याद रखना है कि नैतिक विकास का सिद्धांत कोहलबर्ग ने दिया, इसको अंग्रेजी में moral development theory कहते हैं, और इसमें कुल तीन स्तर है अथवा छह उप स्तर है। बस इतनी चीजें आपको यहाँ तक याद रखनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो मित्रों ये जो तीन स्तर है या जो फिर ये जो छह उप स्तर है इनको देख लेते हैं। तो इन्होंने जो पहला स्तर बताया, स्तर की बात कर रहे हैं तो पहला स्तर का नाम रखा इन्होंने पूर्व परंपरागत स्तर। क्या नाम रखा? पूर्व परंपरागत स्तर, जिसको पूर्व रीत्य काल के नाम से भी जाना जाता है और जिसको पूर्व रूढ़िगत स्तर के नाम से भी जाना जाता है। इसको हिंदी में अलग-अलग नामों से जाना जाता है, लेकिन अंग्रेजी में सिर्फ इसका एक नाम आएगा, प्री कन्वेंशनल स्टेज। क्या आएगा? Pre conventional stage. तो साथियों पहले स्तर का नाम क्या है? प्री कन्वेंशनल स्टेज। अंग्रेजी में नाम याद रखना है। उम्र सीमा है तीन से नौ वर्ष या दस वर्ष, यहाँ नौ वर्ष भी आ सकता है, दस वर्ष भी आ सकता है। तो ये तो पहला स्तर है। पहला स्तर कौन सा है? प्री कन्वेंशनल स्टेज, तीन वर्ष से नौ या दस वर्ष तक। अब इसके अंदर दो उप स्तर है, कौन कौन से, इनको बिल्कुल डिटेल से पढ़ाऊंगा मैं। पहला उप स्तर, देखो उप स्तर तो ये है, ये उप स्तर है, ये दिख रहे जो, और ये पहला, ये दूसरा, ये पहला, ऐसे ये तीसरा, ये स्तर है। तो उप स्तर में पहले जो स्तर है उसमें दो उप स्तर है। पहला है आज्ञा एवं दंड उप स्तर और दूसरा है अहंकार या साधनात्मक सापेक्षवादी उन्मुक्ता स्तर। बिल्कुल अभी सिर्फ नाम बता रहा हूँ, लेकिन इसका डिटेल भी बताएंगे तो बिल्कुल एक एक चीज समझ में आएगी। फिर इन्होंने जो दूसरा स्तर बताया है उसको कहते हैं परंपरागत रीत्यकाल या रूढ़िगत स्तर। इंग्लिश में क्या कहेंगे? Conventional stage. ये तो है प्री कन्वेंशनल और ये है कन्वेंशनल। इसकी जो उम्र सीमा है मित्रों तीन से नौ या दस वर्ष, इसकी नौ या दस वर्ष से लेकर तेरह या चौदह वर्ष तक, एग्जैक्टली इन्होंने नहीं बताई है। अब इसमें दो उपस्तर है। पहला उपस्तर है प्रशंसा या स्वयं उत्तम बनने का उन्मुक्त स्तर और दूसरा उपस्तर है सामाजिक अनुरूपता उन्मुक्ता स्तर। तो मित्रों ये दो उपस्तर किसके हैं? ये कन्वेंशनल स्टेज के। बिल्कुल हंड्रेड परसेंट समझ में आएंगे, मैं वापस कहना हूं, अभी आपको अजीब सा लग रहा होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। इन्होंने तीसरा स्तर कौन सा बताया है? तीसरा स्तर बताया है उत्तर परंपरागत काल या उत्तर रीत्य काल या उत्तर रूढ़िगत स्तर, जिसको अंग्रेजी में कहा जाता है पोस्ट पोस्ट कन्वेंशनल स्टेज। ठीक है, इंग्लिश में बाद में पढ़ा दूंगा, पोस्ट कन्वेंशनल स्टेज। और इसकी उम्र होती है चौदह वर्ष से लेकर के आगे के जीवन तक। तो मित्रों इसके भी दो उप स्तर है। पहला है विवेक या सामाजिक अनुबंध उन्मुक्ता स्तर और दूसरा है सार्वभौमिक नीतिपरक उन्मुक्ता स्तर। तो ये देखो यार, अगर आप सोचते हो कि अरे यार ये कैसी कैसी चीज़ें आ रही है, पहली चीज़ तो ये कि हंड्रेड परसेंट समझ में आएगी अभी कुछ देर बाद ही। दूसरी चीज़ ये आप ऑब्जेक्टिव प्रश्न भी करोगे। तीसरी चीज़ ये ये चीज़ें एग्जाम में आती है तो भाई नौकरी लगना है तो पढ़ना तो पड़ेगा यार, इस चीज़ को बिल्कुल ध्यान में रखो। तो चलिए शुरू करते हैं एक एक स्तर को, लेकिन उससे पहले जान लेते हैं कि जो नैतिकता शब्द होती है, नैतिकता का मतलब, नैतिकता को अंग्रेजी में कहा जाता है मोरल। क्या कहा जाता है दोस्तों? मोरल कहा जाता है। समझो थोड़ा सा, नैतिकता को अंग्रेजी में मोरल कहा जाता है। मोरल शब्द की उत्पत्ति, मोरल शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? लैटिन भाषा से हुई है। किस भाषा से? लैटिन भाषा से। लैटिन भाषा का भी एक शब्द था दोस्तों मोरस। क्या था? मोरस। और मोरस का अर्थ होता है साथियों आचरण। तो ये मैंने एक ग्राफ के माध्यम से समझाने का प्रयास किया है कि ये जो मोरल शब्द डायरेक्टली पूछा जा सकता है प्रश्न कि मोरल शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? लैटिन भाषा से। लैटिन भाषा के कौन से शब्द? मोरस शब्द से हुई है। मोरस का मतलब क्या होता है? आचरण होता है। अर्थात व्यक्ति का जो सभ्य आचरण है उसको ही क्या कहा जाता है? नैतिकता कहा जाता है। ये नॉर्मली एक चीज लिख दी है ताकि भाई कोई भी चीज छूटे नहीं। अब उन तीन स्तरों को या छह उप स्तरों को देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला स्तर आता है साथियों जिसका नाम है प्री कन्वेंशनल स्टेज। उम्र सीमा तीन से लेकर के नौ वर्ष या दस वर्ष तक। यह समझो थोड़ा सा, पहली स्टेज को डिटेल से पढ़ेंगे। तो ये जो पहला स्तर है प्री कन्वेंशनल स्टेज, यहाँ पे ये कहाँ से चलता है? शैशवावस्था के मध्य से लेकर के बाल्यावस्था तक के मध्य तक। शैशवावस्था के मध्य से लेकर बाल्यावस्था के मध्य तक का जो समय होता है उसको ही प्री कन्वेंशनल स्टेज के नाम से जाना जाता है। अब देखो ये जो प्री कन्वेंशनल स्टेज है यहाँ पर बालक में नैतिक गुण नहीं पाए जाते। समझा, बालक में नैतिक गुण इस अवस्था में नहीं पाए जाते हैं प्री कन्वेंशनल स्टेज में, और उसको वास्तविक स्वरूप का ज्ञान भी नहीं होता है, उसको पता नहीं होता है कि नैतिकता होती क्या है। नैतिकता के वास्तविक स्वरूप का ज्ञान भी बालक को प्री कन्वेंशनल स्टेज में बिल्कुल भी नहीं होता है। मतलब देखो छोटा बालक है ना यार, तीन से नौ वर्ष के बीच का बालक है तो छोटा है, तो उसको थोड़ी पता है कि नैतिकता क्या होती है, नैतिकता क्या नहीं होती है। नैतिक गुण भी नहीं होते हैं और नैतिक गुणों के वास्तविक स्वरूप का उसको ज्ञान भी नहीं होता है। अब देखो मैंने पहले भी बताया था कि जो ये जो प्री कन्वेंशनल स्टेज है इसके दो उप स्तर है। कौन कौन से? आज्ञा एवं दंड उप स्तर और अहंकार या साधनात्मक उप स्तर। तो मित्रों पहले जो आज्ञा एवं दंड उप स्तर है इसको देखते हैं। आज्ञा एवं दंड उप स्तर क्या होता है देखो, कि इस अवस्था में, इस उपस्तर में बालक के अंदर भय की अधिकता होती है, वो डरता है, सभी चीज़ों से वो डरता है, सभी लोगों से वो डरता है, भय की उसमें अधिकता होती है। अतः व्यक्ति क्या करता है, बालक क्या करता है, दंड के भय से, मतलब उसको डर लगता है कि यार मुझे कोई सजा नहीं मिल जाए, इस डर से वह माता पिता और बड़ों की आज्ञा का पालन करता है। देखो अवस्था का नाम क्या है समझो, आज्ञा एवं दंड, मतलब आज्ञा का पालन कर रहा है लेकिन किसके परिणाम स्वरूप कि उसको डर लगता है कि मुझे किसी चीज़ की सजा नहीं मिल जाए, और उसमें कोई भी नैतिक गुण नहीं पाए जाते हैं। तो मित्रों ये है पहला उपस्तर, आज्ञा एवं दंड उपस्तर। यहाँ पर बालक में भय की अधिकता होती है, वह दंड के भय से माता पिता व बड़ों की आज्ञा का पालन करता है, किंतु उसमें कोई भी नैतिक गुण नहीं पाए जाते हैं। अब दूसरा उपस्तर देखते हैं साथियों, दूसरा उपस्तर क्या है, अहंकार या साधनात्मक उपस्तर। तो यहाँ पे देखो अहंकार या साधनात्मक उपस्तर में क्या होता है कि यहाँ पर भी बालक में नैतिक गुण नहीं पाए जाते हैं, लेकिन बालक विद्यालय जाना आरंभ कर देता है। बालक यहाँ पे विद्यालय जाना आरंभ कर रहा है और विद्यालय में श्रेष्ठ बनने के लिए वह नैतिक गुणों का भी प्रदर्शन करता है। हालांकि उसमें नैतिक गुण नहीं है, लेकिन वो क्या चाहता है कि यार अगर मैं अच्छे काम करूंगा तो लोग मुझे अच्छा कहेंगे, ए, मुझे अच्छा मानेंगे। श्रेष्ठ बनने के लिए वो विद्यालय में नैतिक गुणों का प्रदर्शन करता है, अर्थात उसमें सापेक्षवादी भावना पाई जाती है। कौन सी भावना पाई जाती है? सापेक्षवादी भावना क्या होती है? देखो कि स्वयं को श्रेष्ठ बनाने के लिए अच्छे कार्य करना ही सापेक्षवादी भावना होती है। यहाँ पर अहंकार उपस्तर क्यों कहा गया है? क्योंकि वो उसके अंदर अहंकार उत्पन्न होता है। अहंकार किस बात का? कि यार लोग मुझे अच्छा कहेंगे, लोग अगर उसे अच्छा कहेंगे तो उसके अंदर अहंकार उत्पन्न होता है, इसलिए इसको अहंकार या साधनात्मक उपस्तर के नाम से जाना जाता है। तो मित्रों <clears throat> आशा है आपको समझ में आया होगा कि प्री कन्वेंशनल स्टेज की उम्र सीमा तीन से नौ या दस वर्ष की होती है। यह शैशवावस्था के मध्य से बाल्यावस्था के मध्य तक चलता है। इसमें कोई नैतिक गुण नहीं पाए जाते हैं और बालक को नैतिक गुणों के वास्तविक स्वरूप का ज्ञान भी नहीं होता है। उप इस स्तर में दो उप स्तर हैं, आज्ञा एवं दंड उप स्तर और अहंकार या साधनात्मक सापेक्षवादी उप स्तर। यहाँ पर आज्ञा का पालन क्यों करता है? दंड के भय से आज्ञा का पालन करता है, लेकिन नैतिक गुण नहीं होते हैं। यहाँ भी नैतिक गुण नहीं होते हैं, लेकिन स्वयं को श्रेष्ठ बनाने के लिए वो नैतिक गुणों का प्रदर्शन करता है। मतलब सापेक्षवादी भावना जो प्री कन्वेंशनल स्टेज है उसमें पाई जाती है, जिसमें दो उपस्तर है, दूसरे उपस्तर में सापेक्षवादी भावना पाई जाती है।
तो चलिए, ये तो पहला उप स्तर, पहला एक तो स्तर पढ़ लिया और इसके उप स्तर भी पढ़ लिए, पहला और दूसरा उप स्तर पढ़ लिया। तो ठीक है, दूसरा स्तर देखते हैं मित्रों। दूसरा स्तर क्या बताया इन्होंने? दूसरे स्तर का नाम बताया है परंपरागत स्तर। क्या नाम बताया है? परंपरागत स्तर, जिसको कहा जाता है ऑपरेशनल स्टेज। क्या कहा जाता है? ऑपरेशनल स्टेज के नाम से इसको जाना जाता है। और इसकी उम्र सीमा होती है 10 से लेकर के 14 वर्ष का जो समय होता है उसको ही परंपरागत स्तर इन्होंने बताया है। अब परंपरागत स्तर की उम्र कितनी होती है? देखो, मध्य बाल्यावस्था से लेकर के मध्य किशोर अवस्था, ठीक है, मध्य बाल्यावस्था से लेकर के मध्य किशोर अवस्था तक का जो समय है उसको ही परंपरागत स्तर कहा जाता है। उम्र सीमा है 10 से 14 वर्ष। यहाँ पर बालक में नैतिक गुण उत्पन्न होने लग जाते हैं, नैतिक गुण उत्पन्न होने लग जाते हैं, लेकिन उस वहाँ पे नैतिक गुण उत्पन्न करने होने के साथ ही बालक को उसको नैतिक गुणों के वास्तविक स्वरूप का ज्ञान भी यहाँ पर हो जाता है। अतः ये जो ऑपरेशनल स्टेज है, परंपरागत स्तर है, इसको नैतिक विकास का सर्वश्रेष्ठ स्तर भी कहते हैं। अंडरलाइन कर लो, स्टार कर लो, याद कर लो, इंपॉर्टेंट लगा लो, जो इच्छा है वो कर लो। नैतिक विकास का सर्वश्रेष्ठ स्तर कौन सा है मित्रों? ऑपरेशनल स्टेज है। क्यों है? क्योंकि यहाँ पर बालक में नैतिक गुण उत्पन्न होने लग जाते हैं और उसका वास्तविक स्वरूप का ज्ञान भी बालक को हो जाता है। चलिए इसके जो दो उप स्तर है उनको देख लेते हैं। तो ये जो ऑपरेशनल स्टेज है इसमें दो उप स्तर है। कौन कौन से दो उप स्तर हैं वो उनको देखते हैं। तो मित्रों, पहला उप स्तर आता है प्रशंसा या स्वयं उत्तम बनने का उप स्तर, और दूसरा उप स्तर आता है सामाजिक अनुरूपता उप स्तर। तो देखो, पहले उप स्तर को पढ़ेंगे, प्रशंसा या स्वयं उत्तम बनने का उप स्तर। नाम ही देखो, प्रशंसा, प्रशंसा प्राप्त करना चाहेगा यहाँ पर बालक। तो देखो, बालक में प्रशंसा प्राप्त करने की यहाँ प्रबल भावना होती है, उसकी तीव्र इच्छा होती है कि लोग मेरी प्रशंसा करें, लोग मुझे अच्छा कहे, मुझे प्रशंसा करें हर बात पर। यहाँ पे प्रशंसा प्राप्त करने की उसमें प्रबल भावना होती है। परिवार के बाहरी व्यक्तियों के सामने वह नैतिक गुणों का प्रदर्शन करता है। मतलब घर वाले रहेंगे तो वो नैतिक गुण नहीं बताएगा, लेकिन जैसे ही घर में कोई नया आदमी आता है तो वह जो बालक है वो नैतिक गुणों का प्रदर्शन करने लग जाता है। कभी-कभी वह माता-पिता को खुश करने के लिए भी नैतिक गुणों का प्रदर्शन करता है। देखो, परिवार से बाहर के जो लोग हैं वो घर पे आएंगे तो बालक उनको अच्छी अच्छी कि भाई उनके सामने अच्छा व्यवहार करेगा, उनके चरण स्पर्श करेगा, उनके उनको पानी पिलाएगा, उनको भोजन परोसेगा। तो ये नैतिक गुण है, एक तरह से सभ्य आचरण है ये। तो यहाँ पर क्या कहेंगे, वाह यार तुम्हारा बच्चा तो बहुत अच्छा है यार, तुम्हारा लड़के में तो बहुत ज़्यादा गुण है। तो यहाँ पर प्रशंसा प्राप्त करने के लिए वो बाहरी व्यक्तियों के मध्य ज़्यादा नैतिक गुणों का प्रदर्शन करता है और कभी-कभी वो माता-पिता को खुश करने के लिए भी नैतिक गुणों का प्रदर्शन कर देता है। नेक्स्ट देखिए, धीरे धीरे उसमें नैतिक गुण वास्तविक स्वरूप का ज्ञान, यहाँ पे देखिए धीरे धीरे उसमें नैतिक गुण उत्पन्न होने लग जाते हैं। अब यहाँ पर नैतिक गुण दूसरी अवस्था में, दूसरे स्तर में उत्पन्न होने लगते हैं, लेकिन उसको वास्तविक स्वरूप का ज्ञान यहाँ पर नहीं होता है। मतलब 10 से लेकर के 14 वर्ष की बात की जा रही है, ये यहाँ पर पहला उपस्तर है, ये पहला उपस्तर है और ये दूसरा है। यहाँ पर नैतिक गुणों के वास्तविक स्वरूप का ज्ञान उसे नहीं होता है, लेकिन ये जो दूसरा उपस्तर है जिसको कहा जाएगा सामाजिक अनुरूपता उपस्तर, यहाँ पर बालक नैतिक गुणों का सर्वाधिक प्रदर्शन करता है। सबसे ज्यादा प्रदर्शन सामाजिक अनुरूपता उपस्तर में बालक नैतिक गुणों का प्रदर्शन सर्वाधिक यहीं पर करता है। और कभी-कभी समझो बात को, कभी-कभी स्वयं को हानि पहुंचाकर भी वह नैतिक गुणों का प्रदर्शन कर देता है। तो मित्रों इसको नैतिक विकास का सर्वश्रेष्ठ उपस्तर कहा जाता है। अगर प्रश्न आता है कि जो छह उपस्तर है और तीन स्तर है, इन उपस्तर की बात करें कि कोहलबर्ग के सिद्धांत में नैतिक विकास का सर्वश्रेष्ठ उपस्तर कौन सा है, तो वहां पर राइट आंसर रहेगा सामाजिक अनुरूपता उपस्तर। ये नैतिक विकास का सर्वश्रेष्ठ उपस्तर है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर बालक खुद को भी हानि पहुंचा देता है भाई नैतिक गुणों का पालन करने में। अगर प्रश्न आता है नैतिक विकास का सर्वश्रेष्ठ स्तर कौन सा है, तो मित्रों वहां पर आपका आंसर क्या रहेगा, ऑपरेशनल स्टेज। स्तर की बात करें तो ऑपरेशनल स्टेज और उपस्तर की बात करें तो सामाजिक अनुरूपता उपस्तर, क्योंकि यहाँ पे नैतिक विकास का सर्वश्रेष्ठ उपस्तर पहुंच रहा है। यहाँ पर बालक में निर्णय क्षमता नहीं पाई जाती है, लेकिन देखो यार खुद को हानि पहुंचा रहा है ना बालक खुद को, तो उसमें निर्णय, निर्णय क्षमता कैसे पाई जाएगी? किंतु बालक को यहाँ पर नैतिक गुणों के वास्तविक स्वरूप का ज्ञान प्राप्त हो जाता है। यहाँ पर नैतिक गुणों के वास्तविक स्वरूप का ज्ञान नहीं होता है, प्रशंसा उपस्तर में नहीं होता है, सामाजिक अनुरूपता उपस्तर में बालक को नैतिक गुणों के वास्तविक स्वरूप का ज्ञान हो जाता है। तो मित्रों ये थी दूसरी अवस्था, दूसरी स्टेज। एक बार वापस बता देता हूँ, दूसरी स्टेज का नाम है परंपरागत स्तर, ऑपरेशनल स्टेज जिसको कहा जाता है। उम्र सीमा है 10 से 14 वर्ष। मध्य बाल्यावस्था से लेकर के मध्य किशोर अवस्था तक चलती है। यहाँ पर बालक में नैतिक गुण उत्पन्न होने लग जाते हैं और उसका वास्तविक स्वरूप का ज्ञान भी उसको हो जाता है। अतः परंपरागत स्तर को ही, परंपरागत स्तर को ही नैतिक विकास का सर्वश्रेष्ठ स्तर कहा जाता है। इसके भी दो उप स्तर है, कौन कौन से? प्रशंसा या स्वयं उत्तम बनने का उपस्तर और सामाजिक अनुरूपता उपस्तर। यहाँ पे प्रशंसा प्राप्त करने की प्रबल भावना होती है, बाहर के लोगों के सामने ज्यादा नैतिक गुणों का प्रदर्शन बालक करता है और कभी-कभी माता पिता को खुश करने के लिए भी वो नैतिक गुणों का प्रदर्शन कर देता है और इस प्रकार धीरे धीरे उसमें नैतिक गुण उत्पन्न होने लग जाते हैं, किंतु नैतिक गुणों के वास्तविक स्वरूप का ज्ञान बालक को यहाँ पे नहीं होता है। ये जो इसका दूसरा उपस्तर आता है वो है सामाजिक अनुरूपता उपस्तर। यहाँ पर बालक सर्वाधिक नैतिक गुणों का प्रदर्शन यही करता है, कभी-कभी स्वयं को हानि भी वो पहुंचा लेता है और इसको नैतिक विकास का सर्वश्रेष्ठ उपस्तर भी कहा जाता है। निर्णय क्षमता नहीं पाई जाती है और नैतिक गुणों के वास्तविक स्वरूप का ज्ञान बालक को इस उपस्तर में हो जाता है। तो आशा है यहाँ तक वीडियो समझ में आया होगा। चलिए तीसरा और अंतिम स्तर देखते हैं। तीसरा स्तर आता है मित्रों उत्तर परंपरागत स्तर, जिसको कहा जाता है पोस्ट कन्वेंशनल स्टेज। उम्र सीमा है तेरह या चौदह वर्ष से लेकर के आगे की जो उम्र है उसको ही उत्तर परंपरागत स्तर या पोस्ट कन्वेंशनल स्टेज कहा जाता है। तो मित्रों जो पोस्ट कन्वेंशनल स्टेज है उसको किशोरावस्था के मध्य से लेकर के प्रौढ़ावस्था तक तो वो चलती है। यहाँ पर बुद्धि का पूर्ण विकास हो जाता है, बुद्धि का पूर्ण विकास हो जाता है। बालक में निर्णय लेने की क्षमता भी पाई जाती है, वो निर्णय ले सकता है, उसको किस टाइम पे नैतिक गुणों का प्रदर्शन करना है, किस टाइम पे नैतिक गुणों का प्रदर्शन नहीं करना है, यह निर्णय क्षमता इस अवस्था में पूर्ण रूप से विकसित हो जाती है। नैतिक नियमों का निर्माण भी बालक इसी अवस्था में करता है, मतलब खुद के नैतिक नियम यहाँ पे बना लेता है बालक। कौन सी अवस्था में? पोस्ट कन्वेंशनल स्टेज में। अब इसके भी दो उपस्तर है, कौन कौन से हैं दो उपस्तर देखिएगा। पहला उपस्तर है विवेक या सामाजिक उपस्तर, दूसरा उपस्तर है सार्वभौमिक नीतिपरक उपस्तर। तो विवेक या सामाजिक उपस्तर क्या होता है, देखो विवेक या सामाजिक उपस्तर को देखेंगे अच्छी तरह से। यहाँ पे बुद्धि का पूर्ण विकास बालक में हो जाता है, उचित समय पर उचित निर्णय लेकर नैतिक गुणों का प्रदर्शन बालक करता है। मतलब उसको यहाँ पर ये पता होता है कि किस समय नैतिक गुणों का प्रदर्शन करना है, किस जगह नैतिक गुण बताने हैं, किस जगह नैतिक गुण नहीं बताने हैं। यहाँ पर बालक स्वयं को हानि नहीं पहुंचाता है, जबकि जो दूसरा उपस्तर था वहां पर बालक स्वयं को हानि पहुंचाता था, किंतु विवेक या सामाजिक उपस्तर में बालक स्वयं को हानि नहीं पहुंचाता है और आवश्यकता पड़ने पर ही वह नैतिक गुणों का प्रदर्शन करता है। जब जरूरत होती है तब नैतिकता का प्रदर्शन करेगा, जब जरूरत नहीं होती है तब नैतिकता का प्रदर्शन नहीं करेगा। तो मित्रों इसलिए इसको विवेक या सामाजिक उपस्तर कहा गया। क्यों कहा गया? क्योंकि वो खुद के विवेक का प्रयोग करने लग जाता है, नैतिक नियमों का जो नैतिक गुण है उनका प्रदर्शन करने में खुद का दिमाग, खुद की बुद्धि का प्रयोग वो करता है। अब इसके दूसरा उपस्तर आता है पोस्ट कन्वेंशनल स्टेज का, जो है सार्वभौमिक नीतिपरक उपस्तर। तो मित्रों सार्वभौमिक नीतिपरक उपस्तर देखो, यहाँ पर नैतिक नियमों का पालन करने के साथ बालक दूसरों को भी प्रेरित करता है। मतलब दूसरों, खुद तो नैतिक नियमों का पालन कर रहा है लेकिन दूसरों को भी बोलता है कि भाई ऐसा करो, ये चीजें करो, ये अच्छा काम करो। दूसरों को भी वो नैतिक नियमों का पालन करने के लिए प्रेरित करता है। समझना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बालक नैतिक नियमों का निर्माण कौन से उपस्तर में करता है? सार्वभौमिक नीतिपरक उपस्तर में नैतिक नियमों का निर्माण खुद अपने नियम बनाता है, नैतिक नियम। और अगर स्तर की पूछे तो पोस्ट कन्वेंशनल स्टेज, और अगर उप स्तर की पहुंचे तो सार्वभौमिक नीतिपरक उप स्तर। यहाँ पर बालक नैतिक नियमों का निर्माण करने के साथ में ही उन नैतिक नियमों के निर्माण की समाज से भी स्वीकृति चाहता है। वो चाहता है कि मैंने जो नैतिक नियम बनाए हैं समाज उनको स्वीकृति प्रदान करे। तो मित्रों इस प्रकार से ये आज का सिद्धांत था नैतिक विकास का सिद्धांत। इसके जो महत्वपूर्ण प्रश्न है उनको देखेंगे। वीडियो बड़ा बनेंगे लेकिन प्रश्न बाहर चला जाए तो कह देना यार, ठीक है, वीडियो पूरा देखा करो। अब देखते हैं इसके कौन कौन से ऑब्जेक्टिव प्रश्न बनते हैं। तो मित्रों पहला प्रश्न है, नैतिक विकास का सिद्धांत किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया? आर एम गेने के द्वारा, मतलब रॉबर्ट एम गेने ने प्रस्तुत किया है, या फिर कोहलबर्ग ने प्रस्तुत किया है, या बंडूरा ने प्रस्तुत किया है, या जेबी वाटसन ने। तो मित्रों सभी को पता है कि नैतिक विकास का सिद्धांत किसने दिया है, बताइए किसने दिया है? इसका मित्रों सही आंसर रहेगा लॉरेंस कोहलबर्ग, दूसरा विकल्प सही रहेगा। एक भी प्रश्न गलत नहीं होना चाहिए जिसने पूरा वीडियो देखा है। दूसरा प्रश्न है मित्रों, नैतिक विकास के सिद्धांत में स्तर व उपस्तर कितने हैं? कितने स्तर है और कितने उपस्तर है? छह तीन, चार तीन, तीन छह और तीन चार। बताइए उस स्तर और उपस्तर कितने हैं, बताइए राइट आंसर। मित्रों राइट आंसर है स्तर तो कितने हैं तीन और उपस्तर कितने हैं छह, तीन और छह, मतलब तीसरा विकल्प इसका सही है। नेक्स्ट देखते हैं, मोरल शब्द की उत्पत्ति किस भाषा के शब्द मोरस से हुई है? तो सभी को पता है ग्रीक से हुई है या जर्मन से हुई है या यूनान से हुई है या लैटिन से। बता रखा अच्छी तरह से किस भाषा से हुई है मित्रों, लैटिन भाषा से हुई है, ये भी सभी को पता होना चाहिए। मैं कह रहा हूँ वीडियो अगर देखा है तो एक भी प्रश्न गलत नहीं होना चाहिए। प्रश्न नंबर चार देखते हैं मित्रों, चौथा प्रश्न क्या है देखिए आपके सामने चौथे प्रश्न को, नैतिक विकास का सर्वश्रेष्ठ स्तर कौन सा है? पूर्व रीत्य काल, रीत्य काल, उत्तर रीत्य काल या सभी? तो सर्वश्रेष्ठ स्तर बताया था मैंने आपको, कौन सा है बताओ।
मित्रों राइट आंसर है रित्य काल। जो ऑपरेशनल, ऑपरेशनल क्या सॉरी कन्वेंशनल स्टेज है, वहां पर अच्छी तरह से मैंने बताया था कि यह नैतिक विकास का सर्वश्रेष्ठ स्तर है। ठीक है, दूसरा विकल्प सही रहेगा। प्रश्न नंबर पांच देखिए, किस अवस्था में बालक दंड के भय से बड़ों की आज्ञा का पालन करता है? तो दंड के भय से बड़ों की आज्ञा का पालन पूर्व रूढ़िगत स्तर में, रूढ़िगत स्तर में, उत्तर रूढ़िगत स्तर में या कोई नहीं। तो बताइए राइट आंसर क्या रहेगा? सभी को पता है मित्रों क्या है? पूर्व रूढ़िगत स्तर, प्री कन्वेंशनल स्टेज। नेक्स्ट देखिए, अंतिम प्रश्न देखिए, इसका छठा प्रश्न आता है मित्रों, नैतिक नियमों के निर्माण का स्तर की कौन सा है? कि बालक कौन सी अवस्था में स्वयं नैतिक नियमों का निर्माण करता है? Pre conventional stage, conventional stage, post conventional stage और नन ऑफ द अबव। तो बताइए राइट आंसर कौन सा रहेगा? मित्रों राइट आंसर है पोस्ट कन्वेंशनल स्टेज, उत्तर परंपरागत काल, उत्तर रूढ़िगत काल। ठीक है, जिसमें यहाँ पर बालक खुद नैतिक नियमों का निर्माण करता है और समाज से उनकी स्वीकृति भी चाहता है। तीसरा विकल्प यहाँ पे सही रहेगा। तो मित्रों मिलते हैं अगले वीडियो में। इसमें एक सिद्धांत और बचा है जो संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत है, जीन पियाजे द्वारा जो दिया गया है। उसके बाद आपकी इकाई फर्स्ट कंप्लीट हो जाएगी। ठीक है मित्रों, मिलते हैं अगले वीडियो में। सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने इस टेस्ट को पूरा, इस क्लास को पूरी देखी और साथ में मैंने शिक्षण विधियों का वीडियो भी अपलोड किया है, उसको भी देखे। बहुत तीस प्रश्न बहुत ही शानदार प्रश्न लगेंगे। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में।